रेसिडुअल मैग्नेटिज्म भी आपके पास मौजूद है और आपने field connection रिवर्स करा, तब भी अगर generator जो है वो तुम्हारा नहीं जल रहा है, यानी कि बल्ब नहीं जल रहा है, वोल्टेज बिल्डअप प्रोसेस नहीं हो रहा है, तो फिर हम लोग चलते हैं थर्ड केस की तरफ। बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट केस है, जो है high high field field resistance, ठीक है, हाई field resistance, ठीक, field resistance क्लियर हो रहा है। फील्ड वाइंडिंग का जो रेजिस्टेंस होता है आरएफ, ठीक है, आरएफ वो क्या है, वो तुमने बहुत ज़्यादा ले रखा है। इसको बड़े ध्यान से समझते हैं, इसके इसी के अंदर मैं आपको समझाऊंगा critical resistance क्या होता है, critical resistance, ठीक है, critical resistance क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, ठीक, इसको बड़े ध्यान से समझना। तो इसको समझने के लिए आपको क्या समझना है, आपको मैग्नेटाइजेशन कर्व याद होगा, मैंने पुराने लेक्चर में बताया था। तो मैग्नेटाइजेशन कर्व हमने देखा था कुछ इस तरीके का था हमारे पास, ये थी फील्ड करंट IF और ये था जनरेटेड वोल्टेज EG। हमने ये देखा था कि कुछ इस तरीके का कर्व, ये हमारा मैग्नेटाइजेशन कर्व बना था और यहाँ से सेंटर से जो लाइन पास हो रही थी मैंने उसको नाम दिया था, ये जो लाइन थी ये तुम्हारी थी field resistance लाइन थी, field resistance लाइन थी ये, ठीक है, और ये तुम्हारा था मैग्नेटाइजेशन कर्व आ गया था। ये जो वोल्टेज मिल रहा था ये मैंने नाम दिया था EGR, यानी कि रेसिडुअल वोल्टेज, रेसिडुअल वोल्टेज मिल रहा था, क्लियर हो रहा था। यहीं से ही वोल्टेज बढ़ना शुरू होता है, वोल्टेज बिल्डअप का प्रोसेस था, ठीक। अब देखो क्या होता है, ये होती है field resistance की लाइन। अच्छा, अगर मैं एक लाइन और ड्रॉ करूं, ध्यान से देखना, ऐसी लाइन जो इस कर्व से टेंजेंट टेंजेंशियली जाए, तो फॉर एग्जांपल ये और सेंटर से शुरू हो, तो सेंटर से शुरू होके कुछ इस तरीके की लाइन जाएगी, ठीक है, ये देख लो, ये वाली लाइन हो गई, ठीक, टेंजेंट से पास हो रही है इस पे, इस मैग्नेटाइजेशन कर्व पे क्या है, ये टेंजेंशियली एक्ट कर रही है, क्लियर हो रहा है, टेंजेंशियली एक्ट करे, या ये कह सकते हो कि इसका जो लीनियर पोर्शन है, देखो इस कर्व के दो पार्ट होते हैं, एक ये वाला जो पार्ट है, यानी कि अगर इसको मैं दूसरे पेन से बता दूं, देखो ये वाला जो पार्ट है, ये ये क्या है, नॉन लीनियर पार्ट है, ये है तुम्हारा नॉन लीनियर पार्ट, क्लियर हो रहा है। और ये वाला जो पर्टिकुलर पार्ट है, यानी कि ये एरिया, ये क्या है, ऑलमोस्ट लीनियर है, यानी कि अप्रॉक्स टू लीनियर है। तो लीनियर, लीनियर का मतलब क्या होता है, जो स्ट्रेट लाइन में फॉलो करता है, ठीक, और ये क्या कर रहा है, सेचुरेट होने लग रहा है। तो ये वाला जो पार्ट है लीनियर पार्ट, तो ऐसी लाइन जो सेंटर से पास हो, यानी कि ओ ओरिजिन से निकले और इस लीनियर पोर्शन पे ज़्यादा से ज़्यादा टच करे, या कह सकते हो टेंजेंशियली टच करे, तो ऐसी लाइन जो होती है, इस लाइन का बड़ा सिग्निफिकेंस है, इसको हमने नाम दिया हुआ है, इसको नाम देते हैं हम लोग critical resistance लाइन, बहुत इंपॉर्टेंट है, critical critical resistance line, clear हो रहा है यहाँ पे, critical resistance लाइन नाम दे दिया, ठीक। अच्छा, अगर बात करिए रेजिस्टेंस की, तो देखो जो field resistance होता है आरएफ, वो क्या होगा, तो उसका स्लोप निकाल लो, ये जो स्लोप है, यानी कि अगर तुम यहाँ पे इसका स्लोप निकालोगे तो ये निकल के आएगा आरएफ की वैल्यू दे देगा स्लोप, ठीक। और अगर इसका स्लोप निकालें, यानी कि अगर ये जो critical resistance लाइन बनाई है इसका अगर तुम स्लोप निकाल लो, ठीक है, इसका स्लोप इस तरीके से, तो ये जो स्लोप निकल के आएगा टेन थीटा इक्वल टू कितना होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ठीक। तो यहाँ पे जो स्लोप निकल के आएगा, ये स्लोप निकल के आ जाएगा आर क्रिटिकल, क्रिटिकल, ठीक है, क्लियर हो रहा है। यहाँ पे सी आर कह रखता हूँ मैं, सी टी आर कह देते हैं, ठीक है। तो ये जो आर क्रिटिकल निकल के आया है, इसको मैं लिख देता हूँ R C T R critical, ठीक, क्लियर हो गया यहाँ पे। और एक निकल के आया फील्ड आर एफ, क्लियर हो गया, एक है आर एफ। तो अगर आपको जो यहाँ पे कंडीशन बताई गई है कि आपका जो field resistance है वो क्या होना चाहिए, field resistance लाइन वो इससे नीचे होनी चाहिए, यानी कि उसका जो स्लोप है या कह सकते हैं field resistance, इसको मैं यहाँ लिख देता हूँ, समझ में आ गया होगा ये चीज़। तो आर एफ जो है उसकी वैल्यू जो हो है वो क्या होनी चाहिए, कम होनी चाहिए आर क्रिटिकल से। क्लियर हो गया, एक कंडीशन ये हो गई। इसको दूसरे तरीके से लिख सकते हैं कि स्लोप ऑफ, ठीक है, स्लोप ऑफ आर एफ क्या कह सकते हैं, फील्ड आर एफ क्या है, field resistance. Field resistance का जो स्लोप है, field resistance लाइन का जो स्लोप है वो कम होना चाहिए slope of, slope of critical resistance line. Clear हो रहा है, दोनों एक ही चीजें हैं, ठीक है, क्योंकि स्लोप जो होता है उसी को हम लोग आर एफ कहते हैं और इसके स्लोप को हम लोग आर सी टी आर कहते हैं। क्लियर हो गया। तो स्लोप जो होगा आर एफ का वो क्या होना चाहिए, यानी फील्ड लाइन का जो स्लोप है वो कम होना चाहिए as compare to critical resistance line के, ठीक, पहला कंडीशन। दूसरा कह सकते हैं इसी को दूसरे टर्म में कि आर एफ की जो वैल्यू यानी कि जो field resistance होता है ये कौन सा होता था, तो अगर फॉर एग्जांपल अगर आपकी ये मशीन है, अगेन सेम शंट मशीन ले रहा हूँ, और ये आर्मेचर हो गया आर ए, आर्मेचर रेजिस्टेंस, ठीक है, और ये तुम्हारी जनरेशन ई जी हो गया, यहाँ पे ई जी। तो ये देखो ये जो field resistance यहाँ पे लगाते थे ना तुम, ये वाला field resistance ये हो गया आर एफ, तो इसी आर एफ की बात हो रही है, आर एफ जो है वो यही है। क्लियर हो गया। तो ये जो आर एफ की वैल्यू यानी कि जो field resistance है ये क्या होना चाहिए, क्रिटिकल से कम होना चाहिए क्रिटिकल वैल्यू से, ठीक है। तो ये जो स्लोप ये थी आ, मतलब अगर तुम्हें ग्राफिकली अगर कभी भी गेट में क्वेश्चन अक्सर आ जाता है या अच्छे एग्जाम से पूछा जाएगा, तो अगर अगर तुम्हें ग्राफिकली बताना है यानी कि डायग्राम से बताना है तो मैग्नेटाइजेशन कर्व से आप क्या करो, एक critical resistance की लाइन बना लो और एक बना लो field resistance की लाइन। तो जो field resistance की लाइन है वो उसका स्लोप कम होना चाहिए critical resistance की लाइन से। अगर आपको मैथमेटिकली निकालना है तो सिंपली जो आर एफ की वैल्यू है वो कम होनी चाहिए critical resistance की वैल्यू से, तब आपका वोल्टेज बिल्डअप प्रोसेस सही होगा, यानी कि तब आपका generator स्टार्ट होगा।